नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है एक और बेहतरीन वीडियो में जिसमें हम बात करेंगे किसानों के शक्ति प्रदर्शन की। हमारे किसान मित्र ने ये जानकारी हमें दी है जो इस आंदोलन में गए थे। बात कर रहे हैं नरसिंहपुर के, जहां से किसानों ने शक्ति प्रदर्शन किया है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को जय जवान जय किसान। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। चुनाव से पहले किसान आर पार के मूड में नजर आ रहे हैं। हम बात कर रहे हैं बरेली की, नरसिंहपुर की, जहां डेरा डाले किसानों ने 18 सूत्री मांगों को लेकर एक शक्ति प्रदर्शन किया और हाईवे जाम कर दिया। और जिस तरीके से वहां पर जो आंदोलन हुआ था उसमें किसानों ने 18 सूत्री मांगे रखी और इन मांगों को देखकर, इस आंदोलन को देखकर ही krishi mantri Kamal Patel वहां पहुंच गए और उन्होंने किसानों की मांगों पर चर्चा की। 18 में से 11 मांगों पर सहमति बन गई है। अब वो कौन-कौन सी 11 मांगे हैं जिन पर सरकार ने सहमति दे दी है और 18 मांगे कौन-कौन सी थी जो किसानों की तरफ से रखी गई थी। किसानों की प्रमुख मांगों में से सबसे पहले तो थी सारे बैंक का कर्ज माफ किया जाए, फसल गारंटी कानून भी बनाया जाए। ये सबसे पहला किसानों की जो मांग थी। उसके बाद बात करते हैं किसान मजदूरी की सभी बैंकों की कर्ज माफी की जाए, प्रदेश में गन्ना नीति बनाई जाए जिसमें किसानों को न्यूनतम पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल रेट दिया जाए, सभी अनाज और सब्जियों के समर्थन मूल्य से नीचे न बिके, गारंटी कानून बनाया जाए, मुख्यमंत्री ट्रांसफार्मर अनुदान योजना पुनः प्रारंभ की जाए। जैसे कि हम बता रहे थे आपको हर बार वीडियो बनाकर, ये किसानों की मांगों में शामिल है। कृषि कार्य के लिए किसानों को 24 घंटे बिजली दी जाए, मुख्यमंत्री खेत सड़क योजना पुनः शुरू की जाए। इसको लेकर भी मैं दो वीडियो बना चुका हूँ। किसान मजदूरी को 60 वर्ष की आयु के बाद दस हज़ार रुपये मिले, यानी कि पेंशन के रूप में किसान जब 60 वर्ष पार हो जाए तो उन्हें दस हज़ार रुपये मिलना चाहिए। तेलंगाना राज्य की कर्ज पर, यानी कि तेलंगाना राज्य में जो कर्ज माफ़ी हुई है उसकी तर्ज पर किसानों को दस हज़ार रुपये प्रति एकड़ प्रति वर्ष सम्मान निधि दी जाए। दूध के दाम सौ रुपये लीटर किए जाएं। कृषि कार्य एवं हुए किसी किसान मजदूर की आकस्मिक दुर्घटना मृत्यु पर पचास लाख रुपए उसके परिवार को दिए जाएं। जंगली जानवरों और आवारा पशुओं द्वारा फसल नुकसान की भरपाई के लिए भी शासन द्वारा आवारा पशुओं को रोकथाम के लिए कुछ उपाय किए जाएं। साथ ही साथ किसानों को नदी नालों से मिट्टी व कचरा उठाने की अनुमति दी जाए। उसके बाद आवारा पशुओं से फसलों की सुरक्षा के लिए किसानों को तार फेंसिंग की सुविधा दी जाए, उस पर सब्सिडी दी जाए। किसानों पर बनाए गए सभी प्रकरणों को वापस लिया जाए के समेत अन्य तमाम जो मांगे हैं किसानों की वो उन्होंने 18 सूत्री मांगों में रखी, जिसमें से 11 मांगों पर सहमति बनी है। krishi mantri Kamal Patel ने आकर कहा और किसानों के साथ एक फ़ोटो खिंचवाया और कहा कि किसान के साथ बातचीत हो गई है, ये सभी मांगे मैं आगे पहुंचा दी जाएगी और केंद्र सरकार किसान हितैषी है और किसानों के भले के लिए लाभ का धंधा बनाने के लिए भाजपा संकल्पित है। उम्मीद है किसान भाइयों वीडियो पसंद आया होगा, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा जरूर करें और जो भी भाई इस रैली में या आंदोलन में पहुंचे वो कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिए।